गुरपो नियू से बात करते वे CMO डॉटर श्रीकांतिवारी ने कहा कि जिले में करोना संक्रमार में काफी कमी आई है CMO ने कहा कि शेर में निगरानी समिती बहुत अच्छे से कारिय कर रही और अभी तक 6000 से उपर की करोना टेस्टिंग हो चुकी है अभी जिले में करोना के 238 केस हैं और 152 लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं और 10 लोग 100 मार को ठीक होकर घर जा रहे हैं CMO ने कहा कि अगर किसी भी वेक्ति के अंदर खासी या वोखार के लच्छड दिखाए दे तो तुरंट टोलफली नंबर हमारे C.U.G. नंबर पसंपर करें जिससे हम समय पर उनका इलाज कर सकें और बाकी लोगों में संकरमन ना फैलने पाए और सभी लोग सोचल इस्टेंसन का पालण करें घरों में रहें और साथ वर्ष के उपर के व्यक्ति और चोटे बच्चे वहर से बाहर न निकलें बहुत आवशकता पर ही निकलें क्योंकि ऐसे लोगों में करोना पाध्र होता है सबी लोग मास्क और सेनेटाइजर का उपयोग करें बिना मास्क के घर से बाहर ना निकले ना निकलें और समय समय पर अपने हाथ को सावुन से धोएं जिससे की संकरमण को फैलने से रोका जा सके इस समय वे गुरपनी से बात करते हैं वे सिये मोड़ाटर श्रीकान तिवारी ने कहा करिबन 6,000 से उपर टैस्टिंग हम अभी तक कर भी चुके हैं । आज की तारेक में हमारे 238 चेस आज चुके लेकिन उसमें से 152 को हम क्लिक करके भेज दिये हैं, 10 को आज डिस्चार्ज करेंगे, डिस्चार्ज रेट भी हमारा अच्छा है, इसलिए कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है, हाँ लोगों को जैसे ही कोई सिम्टम समझ में आए, किसी को खांसी हो रही ही, सांस पूल रही है, या किसी को बुखार आ रहा है, तो उसको तुरंथ हमारे टॉल फ्री नंबर, हमारे आफिस के नंबर, हमारे परसनल नंबर पे फोन करना चाहिए, ताकि हम समय रहते हैं, उनका इलाज शुरू करके और उनको बचा से, मेरी अपील है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, फेस कबर जरूर यूज़ करें, मास्क के रूप में, गमचे के रूप में, रुमाल के रूप में, और जहां कहीं भीड़ भड़का हो, जरूरत ना हो, तो बिलकुल ना जाएं, बुजर्गों, महिलाओं और प बिलकुल ना जाएं, क्योंकि इनको बिमारी पकड़ने का खत्रा भी ज्यादा रहता है, और इनको बिमारी पकड़ लेती है, तो इनके डेथ होने के भी चांसेस ज्यादा रहता है, इसलिए मेरी अपील है, साबसफाई का ध्यान रखें, हैंद रोश करें, फेस कबर लगा आएं तो कोर्णा से डरने की जरूरत नहीं है आप कोर्णा की जपेट में नहीं आएंगे आप कर दो कर दो